कर्म योद्धा एक ऐसा मिशन है जिसमें आप कर्म करके अपने लक्ष्य को आसानी से हासिल कर सकते हैं। तो आइए तैयार हो जाइए और हिस्सा बन जाइए अब तक के सबसे बड़े कर्म युद्ध का और कर दीजिए नाम रोशन अपने घर परिवार माता पिता का।
SSC CHSL कर्म योद्धा बैच शुरू हो चुका है, जिसके अंदर आपको मिलेंगी हमारे एक्सपर्ट फैकल्टीज के द्वारा 6 से 7 घंटे की live classes, topic wise PDF, test series और प्रैक्टिस सेशन।
अधिक जानकारी के लिए दिए हुए नंबर पर संपर्क करें और आज ही डाउनलोड करें Exampur ऑफिशियल ऐप। तो बन कर्मयोद्धा।
आज मेरी क्लास छोटी दूंगी, मेरे गले में दर्द हो रहा है, मेरे गले में दर्द हो रहा है, आज मैं क्लास छोटी दूंगी,
कर्म योद्धा एक ऐसा मिशन है जिसमें आप कर्म करके अपने लक्ष्य को आसानी से हासिल कर सकते हैं।
रुक जाओ। संजीव सर, विनय सर वाला ऐड भी प्ले कर दो।
तो आइए तैयार हो जाइए और हिस्सा बन जाइए अब तक के सबसे बड़े कर्म युद्ध का और कर दीजिए नाम रोशन अपने घर परिवार माता पिता का।
ओके सर, ठीक है, चलो सर कर दो।
SSC CHSL कर्म योद्धा बैच शुरू हो चुका है, जिसके अंदर आपको मिलेंगी हमारे एक्सपर्ट फैकल्टीज के द्वारा 6 से 7 घंटे की live classes, topic wise PDF, test series और प्रैक्टिस सेशन।
अधिक जानकारी के लिए दिए हुए नंबर पर संपर्क करें और आज ही डाउनलोड करें Exampur ऑफिशियल ऐप। तो बन कर्मयोद्धा।
Hello aspirants, welcome to Exampur. हम हैं कलम से क्रांति, मैं पूर्णिमा गौर स्वागत करती हूँ आप लोगों का, आप लोगों की अपनी बायो अपनी साइंस के टेस्ट क्लास में। कैसे हैं आप सभी? एक बार जल्दी से यहाँ पे अपनी अपनी हाजिरी लगा देंगे सभी। चलो हम्म हम्म देखते हैं यहाँ पे कौन कौन आ गया है। Good morning Mahi, Sakshi, Vivek, Vivek Maurya, Sonu Saini, Abhishek Katara, Pallavi Priya, Arun Arun, Champaran Prajapat, Deepak Chaudhary, Sugam Kumari, Mini Kesharwani, Anshu Singh, Bhavna Sinha, Nikita Singh, हम्म, आप लोगों के सामने एक क्वेश्चन भी है, आप साथ साथ इसका भी आंसर करते जाएंगे। हेलो राकेश कुमार, विवेक मौर्य, शुभम तिवारी, प्रेम सिंह, पल्लवी प्रिया, सौरभ ठाकुर, महावीर कुमार यादव, किंग शिवम सिंह राजपूत, रघुनंदन, साची मिश्रा, पप्पू कुशवाहा, सदानंद भारती, आलोक सिंह, बीरमती देवी, जय श्री कृष्ण, सौरभ ठाकुर, राकेश कुमार, हाँ गुड मॉर्निंग बोल दीजिए। अच्छा शिवम सिंह गुड मॉर्निंग। अच्छा ठीक है हनी, ओके, शुभम तिवारी, मोहित पायल, प्रभास प्रुसेट, हम्म, महावीर कुमार यादव, हम्म ठीक है, इंजीनियर अजय गुप्ता, लक्ष्मी मौर्य, बिट्टू कुमार यादव, सरोज कुमार, आलोक सिंह, निर्मला कुमारी, तौसीफ रज़ा। मैम इसको नहीं पढ़ाएं। अरे भैया ये तो अब ना कंप्यूटर्स के क्वेश्चंस इस साल के CHSL में कुछ ज़्यादा मात्रा में पूछे गए हैं। ज़्यादा मात्रा मीन्स उन्होंने फंक्शन की, शॉर्ट कीज, ये सब चीज़ें थोड़ी सी पूछ ली है, तो इसलिए थोड़ा सा इनको पढ़ लो, ये सिर्फ याद करने वाली है। देखो जब हम कभी भी फंक्शन मतलब कौन सी फंक्शन की का इस्तेमाल करके हम एमएस ऑफिस के अंदर क्या करते हैं, प्रिंट प्रीव्यू करते हैं। देखो अगर आपको प्रिंट करना होता है तो आप कंट्रोल प्लस पी कर दे, वो हाँ कंट्रोल प्लस पी कर देते हो, इससे प्रिंट हो जाता है, ठीक है। अगर आप कंट्रोल प्लस वी कर देते हो तो उससे पेस्ट हो जाता है, कंट्रोल प्लस सी कर देते हो उससे कॉपी हो जाता है, कंट्रोल प्लस एक्स कर देते हो उससे कट हो जाता है, कंट्रोल प्लस वाई करते हो उससे रीडू हो जाता है, कंट्रोल प्लस जेड करते हो उससे अंडू हो जाता है। तो ये आपके कुछ कुछ क्या है, ये आपके शॉर्टकट्स हैं, ये हम लोग भी इस्तेमाल करते हैं। आपका ये जब अभी पीडीएफ बना रही थी तो उसमें मुझे नेक्स्ट पेज पे इस स्लाइड को डालना था, ये इस क्वेश्चन को मुझे डॉक्यूमेंट में नेक्स्ट पेज पे डालना था, तो क्या करूँगी, तब मैं कंट्रोल प्लस एंटर करूँगी, ठीक है। तो ये कुछ कुछ चीज़ें होती है कि जब आपको पेज ब्रेक देना है तो कंट्रोल प्लस एंटर करना पड़ेगा, प्रिंट प्रीव्यू करना है कंट्रोल प्लस पी करना पड़ेगा, वो प्रिंट करना है तो। लेकिन अगर प्रिंट प्रीव्यू करना है, देखना है प्रिंट करने पे कैसा लगेगा, तो आप क्या करोगे, कंट्रोल प्लस एफ टू करोगे, ठीक है। क्या करोगे, कंट्रोल प्लस एफ टू करके आप प्रिंट प्रीव्यू कर सकते हो। देखते हैं कितने छात्रों ने आंसर सही दिया था। <coughs> हाँ ठीक है, तो यहाँ पे कंट्रोल प्लस एफ टू आप लोगों का आंसर बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इन 1930, आई थिंक ये क्वेश्चन कल मैंने कराया था, बट कोई नहीं, चलो कर लो इस क्वेश्चन को। Which scientist was awarded Nobel Prize for describing human ABO blood group system?
हम्म, ठीक है, ठीक है। अरे कंप्यूटर इज आल्सो साइंस, इतनी चीज़ हमने करी होती है, ये बेसिक्स है। अब देखो मेरे को अपनी पीडीएफ ये बनानी है, मुझे आप लोगों की पीपीटी तैयार करके देनी है, एक पेज पे एक क्वेश्चन डालना है, तो मुझे उसके लिए क्या करना पड़ेगा, मुझे उसके लिए खुद लैपटॉप के सामने बैठना पड़ता है, काम करना पड़ता है, ठीक है। तो इस, इन चीज़ों को ये बेसिक है, आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए, ठीक है। <coughs> इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आप लोगों का कार्ल लैंडस्टीनर। कार्ल लैंडस्टीनर की अगर हम बात करते हैं, इन्होंने, इन्होंने 1902 के अंदर बेसिकली ब्लड ग्रुप्स को खोजा था, लेकिन फिर उसके बाद जो है एबीओ ब्लड ग्रुप जब इन्होंने खोजा उसके बाद इनको नोबेल प्राइज 1930 में दिया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते। अच्छा, इन्हीं के दो स्टूडेंट्स थे। हाँ, ये क्या है आपका विट्रियोल का तेल, नाम क्या होता है इसका, कल बता दिया था, सल्फ्यूरिक एसिड है, पैराथायरॉयड ग्रंथियां भी हो चुकी थी। हाँ चलिए आज का क्वेश्चन है यहाँ से start. Cinnabar is an ore of which of the following metal. 14 अक्टूबर 2020 को जो पेपर हुआ था आपका CHSL 2019 का, उसमें सवाल पूछा गया। एंड अच्छी बात देखिए क्या कि इन्होंने साथ में सिनाबार का फॉर्मूला दिया। यहाँ से आप आराम से इसको चेक कर सकते हो, बता सकते हो क्या चीज़ इससे निकलेंगी। हम्म, कॉपी पेस्ट वाले बच्चे मान जाओ, शिवम सिंह राजपूत, मैं नहीं पढ़ा सकती फास्ट, मैं इसी स्पीड में पढ़ाऊंगी। <coughs> हम्म, ठीक है, H G H G H G, very good. तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा आप लोगों का, पारा यानी कि मरकरी यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ये तो इजी हो गया, क्यों? क्योंकि इन लोगों ने ऑप्शन में एच जी एस दे दिया था, लेकिन हर बार दे नेवर डू दिस, और इस वजह से हमें जो है ना चीज़ें याद रखनी पड़ती हैं कि बॉक्साइट अगर आएगा तो you need to remember the, aluminium, ठीक है, हेमेटाइट आएगा तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा आयरन, ये सब चीज़ें आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक ने परमाणु द्रव्यमान बढ़ाने के क्रम में तत्वों की आवर्त सारणी की व्यवस्था की? Which scientist arranged the periodic table of elements in order of increasing atomic masses? Robert Boyle, Henry Moseley, Dmitri Mendeleev या फिर विलियम रैमसे। <coughs> ओके ठीक है, ठीक है, चिंता मत करो।
हाँ सुमित, मोजले मोजले बच्चा पेपर को, क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से देखना। आ, राकेश कुमार जी का आंसर सही है। सोनम भाटी ने आंसर सही दिया था, पर आई थिंक सोनू ने उनको लगा कि मैम ने किसी और बच्चे का नाम लिया है तो मेरा आंसर गलत है। नितिन ठाकुर का आंसर सही है। Khushi Rajput, happy birthday, may God bless you. आपका जितने भी आगे सारे एग्जाम्स हो आप उसकी तैयारी एकदम बेहतरीन तरीके से करो और आपको हमेशा मेहनत जो हो आपकी वो हमेशा रंग लेके आए और अगले बार का जो बर्थडे हो ना वो या ग्रैंड सेलिब्रेशन हो, नौकरी वाली सेलिब्रेशन हो, ठीक है। आप अपने ऑफिस में अपने बर्थडे को सेलिब्रेट करें। This is my good wishes from Exampur side. All the very best for your future. Happy birthday once again. हाँ ठीक है, अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है। क्वेश्चन पूछा है परमाणु द्रव्यमान के आधार पे, ठीक है, in order of increasing atomic masses. भाई इंक्रीजिंग एटॉमिक मासेस हैं, लेकिन <clears throat> आप लोग जो हेनरी मोजले लगा रहे हैं उन्होंने किस हिसाब से लगाया था? एटॉमिक नंबर इंक्रीज करते हुए लगाया था ना। एटॉमिक नंबर इंक्रीज करते हुए उन्होंने अपने उस पर्टिकुलर टेबल की संरचना करी थी, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा आपका? दिमित्री मेंडलीव जो थे उन्होंने मेंडलीव पीरियोडिक टेबल में according to the atomic masses चीजों को अरेंज किया था, ठीक है। तो यहाँ पे इसीलिए क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से पढ़ा करो। पहले इससे पहले जो ये क्वेश्चंस पूछा करते थे वो एटॉमिक नंबर के आधार पे पूछा करते थे। बच्चों को आदत हो गई थी प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस कर करके इसको हेनरी मॉजले आंसर करने की, लेकिन उन्होंने इस बार थोड़ा सा एक शब्द चेंज किया, पूरा क्वेश्चन चेंज हो गया और आप लोग फंस गए। वहां पे ऐसा नहीं करना, ठीक है। चलिए okay, D A S D is the full form of, हाँ कंप्यूटर्स में इन्होंने फुल फॉर्म काफ़ी पूछी थी और शॉर्टकट कीज काफ़ी पूछी थी, तो यहाँ पे डी ए एस डी का फुल फॉर्म बताएं जल्दी से। हम्म okay Shivam Singh, bye bye. हम्म ठीक है ठीक है, चलो तो जो यहाँ पे आंसर दे रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है। अगर मैं डी ए एस डी की बात करूं, डायरेक्ट एक्सेस स्टोरेज डिवाइस, ये आपका स्टोरेज डिवाइस जो होता है स्टूडेंट्स, ये आपका सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस होता है। भाई देखो कोई भी चीज़ है, अब जैसे अगर मैं आपके शरीर की बात करूं, आपके शरीर के पास स्टोरेज डिवाइसेस होते हैं। आप कहोगे हमारे पास कौन सा स्टोरेज डिवाइस है? आप जो भी ये चीज़ें याद रख रहे हो अपने ब्रेन में याद रख रहे हो, है ना। तो ये क्या है, ये आपका खुद का प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस है। आपको हर एक चीज़ यहाँ याद रहेगी, सेरिबेलम वो सेरिब्रम सब कुछ याद रखेगा, ठीक है। लेकिन कुछ कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो आप नहीं याद रख पाते, जैसे आपके बैंक में बैलेंस कितना है, आपके इतने सारे फ्रेंड्स हैं, सबके फ़ोन नंबर्स आप नहीं याद रख पाते, आपके पास बहुत सारे नोट्स हैं, आपको बहुत सारे सब्जेक्ट्स पढ़ने पड़ते हैं, उनके नोट्स आप बनाते हो, सबको एक साथ तो नहीं याद रख पाते, तो उसके लिए आप अपनी अलग अलग नोटबुक्स बनाते हो। आपके पास फ़ोन है आपके फ्रेंड्स का नंबर याद करने के लिए, आपके पास बैंक की पासबुक है उसके अमाउंट को ध्यान रखने के लिए, कितना पैसा कब निकाला कब डाला, ये सब चीज़ें करने के लिए। तो यहाँ पे हम क्या चीज़ ध्यान रख सकते हैं कि देखो जो हमारा ब्रेन है ये तो इसका प्राइमरी डिवाइस हो गया, हमारे शरीर के अंदर ही है, लेकिन जब हमें और भी अन्य डाटा याद रखना होता है उसके लिए हमें किसका इस्तेमाल करना होता है, जो हमारे हेल्पिंग चीज़ें हैं, नोटबुक्स हो गई, मोबाइल फोन्स हो गए, कंप्यूटर्स हो गए, पासबुक्स हो गई, ठीक है, ये सब चीज़ें क्या हुई, ये सब आपकी सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस हो गई। इसी प्रकार से जो आपका कंप्यूटर होता है वहाँ पे भी आपकी एक प्राइमरी स्टोरेज होती है, एक रैम होती है, ठीक है, एक रोम होती है, जो क्या है आपकी प्राइमरी स्टोरेज है, ठीक है। लेकिन उसके साथ साथ जब आपको कोई और यानी कि सेकेंडरी स्टोरेज करनी होती है, कहीं और आप उस चीज़ को स्टोर करना चाहते हैं, तो you have the D A S D, direct access storage device होता है, जिसमें ए का फुल फॉर्म क्या हो जाता है, एक्सेस, कि आप उससे डायरेक्टली पहुंच सकते हो वहां तक। आपकी नोटबुक आप कभी भी खोल लीजिए, ठीक है। तो ये क्या होता है, D A S D secondary storage device होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दिल्ली के अंदर काफी बार भूकंप आ रहे हैं, ठीक है, तो आ, एक हफ्ते में दो बार भूकंप आ चुके हैं। चलिए तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए, which instrument records the waves reaching the surface during an earthquake. जब भी भी पृथ्वी पर भूकंप आता है <coughs> तो एक इंस्ट्रूमेंट होता है, वो क्या करता है, एक इंस्ट्रूमेंट आपके अर्थक्वेक की वेव्स को रिकॉर्ड करता है, ठीक है, रिकॉर्ड करता है। तो वो जो अपना रिकॉर्डिंग बनाता है इस प्रकार से, कितने कितनी इंटेंसिटी का आपका वो आ रहा है, भूकंप आ रहा है, ऐसे करके वो बनाता है। तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम क्या कहते हैं, रिक्टर स्केल वाला जो क्वेश्चन है, अगर मैं उसकी बात करूं, कल हम रिक्टर स्केल पे थोड़ा सा चर्चा कर रहे थे, तो रिक्टर स्केल जो होता है उसमें आपको जो रेंज अभी तक हमें देखने को मिलती है वो वन टू नाइन देखने को मिलती है। तो उस क्वेश्चन का आंसर वन टू नाइन आएगा, ठीक है। हम्म देखिए जरा, very good, A barograph, oh my god, A A A seismograph, very good. तो यहाँ पे सीस्मोग्राफ जो होता है वो आपके जो भी अर्थक्वेक की वेव्स होती है उसको रिकॉर्ड करने का काम करता है, ठीक है। आपने अगर अर्थक्वेक वाली मूवीज देखी हो तो उसमें जो है ना एक आ, क्या बोलते हैं, जैसे ये करके यूं करके वो एक पूरी नीचे मशीन सी होती है और उसकी ये पिन ना ऐसे ऐसे मूव कर रही होती है और जितना जितना आपका भूकंप आता है उतना उतना ये मूव करती जाती है। इसकी को हम सीस्मोग्राफ कहते हैं। मैनोमीटर, बैरोग्राफ और क्रोनोमीटर, इनमें से मैनोमीटर और बैरोग्राफ के बारे में आपको ऑलरेडी पता है। नया वर्ड आप लोगों के लिए शायद क्रोनोमीटर हो सकता है, तो इसको आप याद रखोगे क्रोनोलॉजी से। क्रोनोलॉजी से, क्रोनो का मतलब होता है टाइम, ठीक है, और क्रोनोलॉजी क्या हो जाएगा, लॉजी मीन्स होती है स्टडी। तो जब आप टाइम की स्टडी करते हो, अब टाइम की स्टडी का मतलब क्या है, जैसे आप लोग हिस्ट्री पढ़ते हो तो हिस्ट्री में भी तो क्रोनोलॉजी आती है ना, कि आपने जब आ, क्या बोलते हैं 700 एडी से पहले की बात करी तो वो आपका एंशिएंट इंडिया हो गया, 700 के से लेके आपने अठारह सौ अठारहवीं शताब्दी की बात करी वो आपका मेडिवल इंडिया हो गया, आपने मॉडर्न इंडिया की बात करी जब अंग्रेज आ गए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें क्या हुई, ये सब आपने टाइम को बांट दिया, टाइम को आपने डिवाइड किया और उसकी स्टडी करने लगे, दिस इज क्रोनोलॉजी, ठीक है। <coughs> वैसे भी हम जब भी, भी हिस्ट्री पढ़ते हैं तो हम क्या कहते हैं, हम इसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाएंगे, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, who design the first analogue computer in India? Important question. First discoveries are always important. तो देखिए कौन करता है इसका आंसर बिल्कुल सही। <coughs> बैरोग्राफ कहाँ यूज होता है? देखो वर्ड को ना हमेशा तोड़ दो, चीज समझ में आ जाएगी। बैरो का मतलब होता है प्रेशर, ग्राफ का मतलब होता है उसके वजह से जो ग्राफ बनेगा। तो जैसे आपका सीस्मोग्राफ होता है ना, वो मेजर करता है कितनी सीस्मिक वेव्स आ रही हैं, ठीक है, अर्थक्वेक की वेव्स कितनी आ रही है। उसी प्रकार से प्रेशर को मेजर करने के लिए जो आपका ग्राफ बनता है that is known as barograph, ठीक है। इसके अलावा और भी कोई वर्ड था क्या? Manometer, manometer you know it कि जो है इससे हम प्रेशर को मापते हैं, ठीक है। चलिए <clears throat> रिक्टर स्केल क्या काम आती है हनी? जो आपका रिक्टर स्केल होता है ये बेसिकली किस चीज को मापने का काम करती है, अर्थक्वेक की कितनी इंटेंसिटी है, ठीक है। यहाँ पे आपको एक से नौ तक की जो रेंज मिलती है उसमें हर एक रेंज ना आपको दस गुना मल्टीप्लाई करके समझनी पड़ती है। जैसे आपने पीएच स्केल पढ़ा था, उसमें छः पीएच की अगर कोई चीज़ है और सात पाँच पीएच की कोई चीज़ है, तो इनमें से जो पाँच पीएच की चीज़ होगी वो क्या होगी, वो छः पीएच से दस गुना ज़्यादा क्या होगी, दस गुना ज़्यादा अम्लीय होती है।
ठीक है, ओके ओके, तो वेरी गुड, यहाँ पे आंसर आ जाएगा समरेंद्र कुमार मित्र। इन्होंने भारत का पहला एनालॉग कंप्यूटर डिजाइन किया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following blood groups is called a universal receiver. ये एक मैं आपको कई बार बता चुकी हूँ, ये वाले क्वेश्चंस बहुत ज्यादा आते हैं, इस साल के पेपर में भी आया था, तो जल्दी से आंसर करिए। यूनिवर्सल रिसीवर किसको कहते हैं? यूनिवर्सल रिसीवर यानी कि सर्व रक्त ग्रहणकर्ता किसको कहते हैं? सर्व रक्त ग्रहणकर्ता किसको कहते हैं, जल्दी से बताएं। मैंने तो कोड भी लिख दिया आप लोगों के सामने। अब देखते हैं कौन आंसर करता है। ए बी ए बी, कोई बात नहीं, वो ठीक हो जाएगा पल्लवी। मैं जो है ना वही करूंगी, आपके कुछ कुछ क्वेश्चंस इंक्लूड करा करूंगी रोज लास्ट के पाँच सात मिनट में कुछ शॉर्टकट कीज या समथिंग ऐसा करके कुछ इंक्लूड करूंगी ताकि आप लोगों का ये वाला सेक्शन भी कमजोर ना रहे। ठीक है, A B plus, A B plus, very good. तो जो यहाँ पे ए बी प्लस आंसर कर रहे हैं बिल्कुल सही। यहाँ देखो इसको मैंने <clears throat> यहाँ पे अगर ए बी नेगेटिव होता तब आपको थोड़ा कंफ्यूजन होता, लेकिन आप इस चार्ट से सीधा सीधा ए बी तक पहुंच सकते हो। और यूनिवर्सल डोनर है, सबको रक्त डोनेट कर सकता है। ए बी यूनिवर्सल रिसीवर है, सबसे रक्त ले सकता है। ठीक है, ये चीज मैंने आपको ब्लड वाले चैप्टर में बहुत अच्छे तरीके से करवाई थी। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ओके, इस क्वेश्चन को बाद में एक्सप्लेन करते हैं, पहले आप केमिस्ट्री का ये क्वेश्चन करिए। Which of the following statements is not true about compounds? क्योंकि अगर मैंने ज्यादा कंप्यूटर करा दिया ना तो फिर उसके बाद आप कहोगे मैम हमें आता नहीं है। ठीक है, तो नहीं वो नहीं कराऊंगी, जो चीज़ एक्सप्लेन करने वाली होगी आई विल एक्सप्लेन दैट. ठीक है, और उसको उसके बाद फिर आपके टेस्ट में डाला जाएगा। Which of the following statements is not true about compounds? Compound से रिलेटेड इनमें से कौन सी बात सही नहीं है? Compounds have a variable composition. यौगिकों का एक चर, चर यानी कि होता है भिन्न, different. Have a variable composition. Elements react to form new compounds. तत्व नए यौगिक बनाने के लिए अभिक्रिया करते हैं। तीसरा है composition of each new substance is always fixed. प्रत्येक नए पदार्थ की रचना हमेशा निश्चित होती है। The constituents can be separated only by chemical और इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शंस. घटकों को केवल रासायनिक और विद्युत रासायनिक प्रतिक्रियाओं से अलग किया जा सकता है। देखते हैं कौन सही आंसर करता है इस क्वेश्चन का। Three B B D हाँ ठीक है, ठीक है, नो डाउट शुभम सिंह बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। हाँ, ओ पॉजिटिव ओ नेगेटिव को ब्लड डोनेट कर सकता है। अब माही साक्षी इसका आंसर आप खुद करेंगी। मैं एक सवाल पूछती हूँ आपसे, ओ पॉजिटिव वाला नॉनवेज खाता है, ठीक है, नॉनवेज वाला खाना वो ओ नेगेटिव के लिए लेके आया जो नॉनवेज नहीं खाता, जो टोटली प्योर वेजिटेरियन इंसान है, वो एग भी नहीं खाता है, ठीक है। तो अब आप बताओ जो ओ नेगेटिव ओ पॉजिटिव अपना नॉनवेज वाला खाना, ठीक है, वो लेके आया ओ नेगेटिव के लिए, तो क्या वो उसको खाएगा? मेरे को इसका आंसर देना माही, फिर मैं आपको इस क्वेश्चन का आंसर देती हूँ, ठीक है। D D D C A, very good Deepak Saxena, very good. हम्म, ठीक है, ठीक है, विक्रम बिक्कू, वेरी गुड। कुछ एक स्टूडेंट्स ने आंसर बिल्कुल सही किया। इंग्लिश स्पेलिंग को कैसे अच्छा करें? प्रैक्टिस से। देखो there are so many things, जब भी हम इंग्लिश की बात करते हैं ना तो इंग्लिश में आप लोगों को कुछ चीज़ें बहुत बेसिक ध्यान रखनी पड़ती हैं जब आप कुछ भी वर्ड्स का फॉर्मेशन कर रहे हो। जैसे आप लोगों ने देयर शब्द इस्तेमाल किया होगा, इसके अंदर ही बच्चे कई बार गलत कर देते हैं कि T H E I R है कि आई ई आर है, तो हमेशा ध्यान रखो करो कि एच ई आई बनता है, ठीक है। तो ये फील्ड जैसे होता है F I E L D, तो कुछ कुछ जो कॉन्सोनेंट्स होते हैं उसके साथ ये वाला कॉन्सेप्ट चलता है। रिसीव के अंदर सेम ये स्पेलिंग होती है। तो ये आपके लगातार प्रैक्टिस और रीडिंग हैबिट से सही हो सकता है। यहाँ पे देखो सवाल था कौन सी चीज़ ट्रू नहीं है। अब देखो यहाँ पे ये बात लिखी थी, पहला ही स्टेटमेंट गलत है कि एक चर संरचना होती है, एक भिन्न संरचना होती है। इसका मतलब बात कहने की ये हुई कि कार्बन डाइऑक्साइड में कभी आप एक कार्बन और दो ऑक्सीजन ले सकते हो, कभी आप दो कार्बन और दो ऑक्सीजन ले सकते हो। इनके कहने का मतलब यह है। तो इससे क्या हमारे सेम कंपाउंड्स बनते हैं? नहीं ना। तो यही क्वेश्चन यहाँ पे, यही स्टेटमेंट यहाँ पे गलत हो जाती है। दूसरा जो स्टेटमेंट था elements react to form new compounds, बिल्कुल सही बात है। जितने भी आपके तत्व होते हैं वो एक साथ रिएक्ट करते हैं और नया कंपाउंड बनाते हैं। तीसरा आ जाता है composition of each new substance is always fixed. जो कंपोजिशन होता है हर एक न्यू सब्सटेंस का वो क्या होता है, वो हमेशा फिक्स्ड होता है, ठीक है। अच्छा, constituents can be separated only by chemical और इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शंस, बिल्कुल सही बात है भाई। अगर आपको जो है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, कार्बन डाइऑक्साइड में से कार्बन और ऑक्सीजन को अलग करना है तो यहाँ पे आपको केमिकल रिएक्शन करनी पड़ेगी। वाटर अगर अलग करना है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन अगर अलग करना है तो वहां पे आपको हाइड्रोलिसिस करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये बात बिल्कुल सही है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पे गलत हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a good conductor of electricity.
<coughs> निम्नलिखित में से कौन बिजली का एक अच्छा चालक नहीं है? हाँ, मेरे को लग ही रहा था आधे से ज्यादा आपने पढ़ा ही नहीं है क्वेश्चन, आपने नॉट को, नॉट शब्द को ध्यान ही नहीं दिया कि नॉट नाम का शब्द भी लिखा है यहाँ। जल्दी से आंसर करें। B B B fourth bromine bromine, ठीक है। तो यहाँ पे बिल्कुल आंसर आपका सही है, यहाँ पे आंसर आ जाएगा ब्रोमीन। ब्रोमीन आपका एक नॉन मेटल होता है, पहली चीज, ठीक है, नॉन मेटल है ये, यानी कि अधातु है। कौन सी फैमिली से है? सेवनटीन्थ ग्रुप से है, यानी कि हैलोजन फैमिली से है, ठीक है, सेवनटीन्थ ग्रुप से है, यानी कि हैलोजन फैमिली से होता है। और इसकी खास बात क्या है? ओनली लिक्विड नॉन मेटल, यानी कि इकलौता अधातु जो नॉन मेटल है वह कौन सा, इकलौता तरल अधातु जो है वो कौन सा है आपका? ब्रोमीन होता है, ठीक है। तो आई होप सो आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो और बाकी देखो कॉपर, सिल्वर और ग्रेफाइट ये सब, हाँ अब आपके दिमाग में आ रहा होगा मैम ग्रेफाइट जो कार्बन का एक एलोट्रॉप है वो भी तो नॉन मेटल है, लेकिन ये जो आपका ग्रेफाइट होता है इसके पास आपकी फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, इसमें आपके फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और इस कारण, और इस कारण क्या होगा आप लोगों को <coughs> यहाँ पे ये जो इनके बीच में बॉन्ड्स है ना, दो लेयर्स जो बनी हुई होती है इनके बीच में एक बॉन्ड बना होता है, ठीक है, ये वीक बॉन्ड होता है और ये वीक बॉन्ड जब ब्रेक करता है तो इसके कारण जो ग्रेफाइट होता है उसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं और फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे तो वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा। मैंने आपको इलेक्ट्रिसिटी वाले चैप्टर में अच्छे से इस चीज़ को समझाया था। तो यहाँ ध्यान रखिएगा ग्रेफाइट बेशक एक नॉन मेटल है लेकिन it is a good conductor of electricity. क्यों? क्योंकि इसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स है। ब्रोमीन जो सेवनटीन्थ ग्रुप का मेंबर होता है इसकी जो वैलेंसी होती है वो माइनस वन होती है, मतलब ये एक इलेक्ट्रॉन लेना चाहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओके ये फिर से वही आ गया, चलो कोई नहीं। यहाँ पे देखो, अच्छा चलो मैं ना कुछ चीजें बताई देती हूँ। देखो जब हम कंप्यूटर्स की बात करते हैं हमारे पास दो तरह के डिवाइसेस होते हैं, एक होता है इनपुट डिवाइस और एक होता है आउटपुट डिवाइस। इनपुट डिवाइस जिससे हम कुछ भी चीज उसके अंदर इंफॉर्मेशन डाल रहे हैं। इनपुट डिवाइस में आपके पास बहुत सारी चीजें आ जाती है, जैसे कीबोर्ड आ जाता है, माउस आ जाता है, प्रिंट वो आ जाता है आपका, जॉयस्टिक आ जाती है, पेन आ जाता है, ठीक है। इसके अलावा डिजिटाइजर आ जाता है। ये सब क्या होते हैं आपके इनपुट डिवाइस, जिससे आप कंप्यूटर के पास इंफॉर्मेशन देते जाते हो, ठीक है। और अगर मैं इधर आउटपुट डिवाइस की बात करती हूँ तो जिससे जो कंप्यूटर आपको इंफॉर्मेशन भेजता है, आपके आप तक पहुंचाता है, किस माध्यम से पहुंचा सकता है? आपकी जो स्क्रीन होती है, मॉनिटर, उसके माध्यम से ये क्या कर सकता है, आपको आंसर्स दे सकता है। जैसे आपका जो फोन है इसमें आपको सारी चीजें दिखाई दे रही हैं, ठीक है, तो वो क्या है, वो आपका इनपुट, वो आउटपुट डिवाइस हुआ स्क्रीन, ठीक है। आप जब वॉइस रिकॉर्डिंग करके भेजते हो या पूछते हो ओके गूगल ऐसा ऐसा बताओ, तो वो क्या है, उसने आपकी वॉइस रीड करी तो वो उसका इनपुट डिवाइस हुआ, ठीक है। तो ये इसके अंदर चीजें होती है। आउटपुट डिवाइस में आपको जो एग्जाम्पल्स ध्यान रखने हैं, दैट इज प्रिंटर, ठीक है, आपको ये कुछ कुछ चीजें ध्यान रखनी पड़ेंगी, ठीक। ये बेसिक्स होते हैं, आपने जो है छठी सातवीं क्लास में ये सारी चीजें पढ़ी है, तो ये ये इतना एसएससी का पूछना बनता है, वो बहुत ज्यादा डेप्थ में भी नहीं पूछता है, बस क्वेश्चन की लैंग्वेज थोड़ी सी टफ कर देता है, होता सब ईजी ही है। तो यहाँ पे देखो, अब ये सवाल क्या है कि आपकी एनालॉग इंफॉर्मेशन को उन्होंने डिजिटल फॉर्म में कर दिया कन्वर्ट। तो क्यों कन-, मतलब किस चीज से आप कन्वर्ट कर सकते हो एनालॉग इंफॉर्मेशन को डिजिटल में? तो इजी था, कैसे? क्योंकि देखो कोई भी चीज है, जो भी आपकी एनालॉग इंफॉर्मेशन है उसको हमें डिजिट्स में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो क्या होगा, डिजिटाइजर, ऐसी चीज जो डिजिटाइजेशन कर दे किसी चीज का, उसी को हम डिजिटाइजर कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा आपका, डिजिटाइजर आ जाएगा। अब यहाँ पे बारकोड रीडर क्या है, आपके पास ऑलरेडी डिजिट्स हैं, ठीक है, आपको उसी को रीड करना है, ठीक है, तो वो आपका बारकोड मशीन होती है, वो भी एक इनपुट डिवाइस होती है, ठीक है। ऑप्टिकल मार्क रीडिंग, ये भी आपका एक इनपुट डिवाइस है। ये सब इनपुट डिवाइसेस में है जो आपके कंप्यूटर को इंफॉर्मेशन देने का काम करते हैं। फिर इसके बाद <coughs> इसके बाद आ जाता है आपका डिजिटाइजर। डिजिटाइजर क्या करता है, एनालॉग इंफॉर्मेशन को डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करता है। और गेम पैड के अंदर आप अपने मूवमेंट्स करके, मतलब आपके पास कुछ आइकन्स होते हैं, कुछ आपके पास कीज होती हैं, उनके मूवमेंट करके आप इनपुट देते हो, ठीक है। होप सो ये बात क्लियर हुई। हाँ, बात समझ में आई। वन क्यों नहीं, वन क्यों नहीं? क्योंकि बारकोड रीडर से आप क्या करते हो, बारकोड रीडर आपके पास ऑलरेडी जो आपके पास बारकोड होता है वो डिजिटाइज्ड फॉर्म में ही होता है, ठीक है, ये ऑलरेडी डिजिटाइज्ड फॉर्म में ही है, ठीक है, उसी को तो कंप्यूटर रीड कर रहा है ना। और यहाँ पे कन्वर्जन की बात हो रही है, एनालॉग इंफॉर्मेशन को डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करना है, जबकि जो बारकोड रीडर होता है वो डिजिट्स को ही रीड करता है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे आंसर ए नहीं हुआ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following units is used for the measurement of luminous intensity. निम्नलिखित में से किस इकाई का उपयोग ल्यूमिनस इंटेंसिटी के मापन के लिए किया जाता है? कैंडेला, मोल, एम्पियर या फिर केल्विन। एक बार बताएंगे ये क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं आया? कमेंट्स नहीं दिख रहे, साफ नहीं दिख रहा है, थोड़ा सा बड़ा कर देती हूँ, होप सो क्लियर दिख रहा हो। पूरी क्लासेस लोगे तो इट विल वर्क पूजा सोमवंशी, क्योंकि हम लोग जो आपको क्वेश्चंस प्रोवाइड कर रहे हैं, हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी आप लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं, हम एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी प्रोवाइड कर रहे हैं, तो कोई और आई थिंक सो जरूरत नहीं है आपको। ए ए ए ए ठीक है, चलिए तो यहाँ पे देखो जब हम ल्यूमिनस इंटेंसिटी की बात करते हैं, ये क्या है आपकी, ये आपकी कौन सी इकाई है, ये आपकी फंडामेंटल यूनिट है, फंडामेंटल क्वांटिटी है, यानी कि मौलिक मात्रा है, ठीक है। और इस मौलिक मात्रा को नापने के लिए आप क्या करते हो, कैंडला का इस्तेमाल करते हो। ल्यूमिनस इंटेंसिटी का मतलब क्या है, कोई भी एक सोर्स है, उस सोर्स से जो रोशनी आ रही है वो कितनी, उसकी जो तीव्रता है, ज्योति तीव्रता है वो कितनी है। ल्यूमिनस इंटेंसिटी को आप हिंदी में ज्योति तीव्रता कहते हैं, ज्योति तीव्रता कहते हैं। तो ज्योति तीव्रता कितनी होती है वो हम किससे नापते हैं, वो हम कैंडला से नापते हैं, ठीक है। किससे नापते हैं, कैंडला से नापते हैं, ठीक है जी। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, who among the following is credited with the discovery of neutrons. निम्नलिखित में से किसे न्यूट्रॉन की खोज का श्रेय दिया गया था? <clears throat> Ernest Rutherford, James Chadwick, James P Joule या फिर आपका जे जे थॉम्सन। क्वेश्चन याद नहीं होते तो क्वेश्चन याद भी नहीं कर रहे हैं, क्वेश्चन याद नहीं कर रहे हैं। जब आप लगातार प्रैक्टिस करोगे आपके इनबिल्ट सिस्टम में वो खुद चले जाएंगे, ठीक है। जैसे जब आप क्या करते हो, जब आप फोन से इस्तेमाल करते हो या आप कंप्यूटर से इस्तेमाल करते हो, तो उस टाइम पे क्या होता है, वो आपको सजेशंस दिखाते हैं कि ये हो सकता है। तो ऐसे ही आपका ब्रेन भी है, जब आप लगातार कुछ चीज़ें पढ़ते हो, लगातार कुछ चीज़ें आप देखते हो, तो उससे क्या होता है, आपका भी ब्रेन आपको बताने लग जाता है, हाँ ऐसा भी हुआ था। जैसे आपने हेनरी मॉजले वाला क्वेश्चन गलत किया था, आप लोगों ने आंसर किया हेनरी मॉजले बिना क्वेश्चन पूरा पढ़े, ठीक है, या फिर आपने क्वेश्चन में उसको ऑटोमेटिकली एटॉमिक मास की बजाय एटॉमिक नंबर समझ लिया, ठीक है। तो ये क्या हुआ, ये आपका ऑटोमेटिक सिस्टम है जो गड़बड़ा जाता है, इसीलिए क्वेश्चन को ढंग से पढ़ो। जेम्स चैडविक बिल्कुल सही है, ईंट पर नाचो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ईंट पर नाचो, ठीक है, और पग नाचो भी बोला था मैंने आपको। Electron is to Thomson, proton is to Rutherford, Rutherford ने नामिंग करी, लेकिन गोल्डस्टीन ने क्या किया था, इसकी खोज करी थी। नाचो मीन्स चैडविक, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा जेम्स चैडविक, ठीक है। चलिए बिल्कुल सही आंसर आप लोगों का, बीबी सभी ने आंसर दिया था सही, very good Abhishek Katara, very good. चलिए अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कि यूआरएल की फुल फॉर्म क्या होती है। देखो जब भी आप ये पता है एक एक चीज ये बेसिक है, ये एक एक चीज बेसिक है, आप लोग हर बार इनको इस्तेमाल करते हो। यूआरएल की फुल फॉर्म देखो, फुल फॉर्म्स में आपको एक पीडीएफ दे दूंगी प्रॉपर, जिसके अंदर आपको सारी चीजें, सारी फुल फॉर्म मिल जाएंगी, टेंशन मत लेना। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे सिंपल सी चीज ये समझिएगा, यूआरएल का मतलब आप जब भी भी, जब भी भी क्या करते हो, जब भी भी आप अपनी इस आ, क्या बोलते हैं, कुछ भी चीज खोजते हो, ठीक है, तो उसके लिए ना कुछ आपको पर्टिकुलर कोड्स बताने होते हैं कि ये चीज़ ऐसे ऐसे मिलेगी। जैसे अगर आप किसी से रास्ता पूछो, वो आपको एक्सेस बताता है कि ऐसे ऐसे करके जाओगे, वहां से यू टर्न लेना, ये करना, ये करना, आप उस जगह पहुंच जाओगे। तो ये क्या हुआ, एक तरह से आपको रास्ता बताया। लेकिन इसी प्रकार से अगर हमारा, अगर हम गूगल को सर्च करें या गूगल के बारे में देखें तो हमें हमें पता लगेगा वहाँ पे मिलियन ऑफ डाटा है, बहुत सारा डाटा है। अब उस डाटा में से एग्जैक्ट डाटा तक पहुंचने के लिए आपको, या एग्जैक्ट साइट तक पहुंचने के लिए आपको क्या चाहिए होता है, एक पर्टिकुलर यूनिक कोड चाहिए होता है, ठीक है। तो उसी यूनिक कोड को हम यूआरएल कहते हैं। अब देखते हैं इसमें से कौन जो है यहाँ पे सही आंसर करेगा। हम्म okay okay, four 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 uniform resource locator, very good, बिल्कुल सही। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाता है, यूआरएल यहाँ पे, यानी कि यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। ये पेपर में पूछा जा चुका है, आज से छह से सात बार ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा चुका है और ये आपसे आगे भी पूछा जाएगा, ठीक है। तो ये आपका इंटरनेट एड्रेस होता है बेसिकली। ये क्या होता है, आपका इंटरनेट का एड्रेस होता है। जैसे आपको अगर किसी के घर की तरफ पहुंचना है तो आपको एक एड्रेस की आवश्यकता है ना, उसी प्रकार अगर आपको किसी एक साइट पे पहुंचना है, आपको एग्जामपुर की साइट पे पहुंचना है, तो वहां पे भी आपको इंटरनेट एड्रेस की आवश्यकता पड़ेगी, यानी कि www.exampur.com। जब आप इस पे जाओगे तो आप एग्जामपुर की साइट को एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। तो इसी प्रकार ये जो यूआरएल होते हैं ये आपके यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर्स होते हैं, ठीक है। ओके चलो, <clears throat> हाँ वेरी गुड, ये ये क्वेश्चन का आंसर सभी ने सही दिया है, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छे। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। अब इसका आंसर कितने लोग सही देते हैं, कंप्यूटर्स तो आपके स्ट्रांग है। Inner walls of small intestine have thousands of finger like outgrowths, these are called. छोटी आंत की भीतरी दीवार में हजारों अंगुली नुमा संरचनाएं होती हैं उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें बिनाइन कहा जाता है यानी कि सौम्य कहा जाता है, म्योमैस कहा जाता है, लम्प्स कहा जाता है यानी कि गांठें कही जाता है, या फिर विली कहा जाता है। क्या कहेंगे? जिसने आंसर गलत किया ना आज पिटाई होगी उसकी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, ए ए ए, विली विली विली, बहुत अच्छे। तो जो जो आंसर कर रहे हैं ए, कर वो कर दूं पिटाई आज कर दूं? हाँ ठीक है, C C, villi villi villi, very good. चलो जी, जिन्होंने आंसर सी किया उनका भी आंसर गलत, सही आंसर हो जाएगा विली, यहाँ पे सही आंसर हो जाता है। आपकी छोटी आंत में ऐसी उंगली नुमा संरचनाएं हैं जो क्या करती हैं, जो यहाँ पे आपके ब्लड को अवशोषित, उसके अंदर जो खाना है उसको अवशोषित करने का कार्य करती हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, विली कहते हैं। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित गैसों में से किसे लाफिंग गैस के रूप में जाना जाता है? Which of the following gas is also known as laughing gas? इनमें से किसको लाफिंग गैस कहा जाता है? डॉक्टर डेंटिस्ट बहुत बहुत इस्तेमाल करते हैं बच्चों से डील करने के लिए। ओके ओके, हम्म, CHSL का बुक बता दो मैम। अंकित शर्मा जो इनके पास जो, अ, CHSL का अपना कर्मयोद्धा बैच है, उनको कोई आवश्यकता नहीं है किसी अन्य किताब को खरीदने की। आपका CHSL का जो कर्मयोद्धा बैच है जिसका कोर्स प्राइस 1499 है, उसके अंदर आपको PDFs, टेस्ट, ठीक है, ये सब चीजें मिलेंगी, एक्स्ट्रा प्रैक्टिस क्वेश्चंस, ये सब चीजें मिलेंगी। तो जब हम टेस्ट या प्रैक्टिस क्वेश्चन आपको दे रहे हैं तो उसमें आपके पास जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं सब पहुंच जाएंगे, हर एक सब्जेक्ट के पहुंच जाएंगे। तो आई डोंट थिंक सो अगर आपने ये बैच खरीदा है तो उसके बाद आपको किसी किताब को खरीदने की आवश्यकता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखते हैं किसने आंसर किया है। ओके, तो यस, यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, नाइट्रस ऑक्साइड बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। जो आपकी नाइट्रस ऑक्साइड होती है, N2O जो होती है, ये आपकी लाफिंग गैस के रूप में कार्य करती है। ठीक है। <coughs> मैम कोई क्लास छोड़कर गायब है, पता नहीं भैया कौन क्लास छोड़कर गायब है, हम क्या बताएं। जो गायब है होने दो, कोई इंपॉर्टेंट काम होगा, पढ़ाई से ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है। 15 अक्टूबर को ये सवाल आया था CHSL के शिफ्ट में। चलिए, since the clinical thermometer is designed to measure the temperature of the body only, it displays the range of.
35 डिग्री सेल्सियस टू डैश, मतलब जो आपका घर का जो थर्मामीटर होता है जिससे आप बॉडी का टेम्परेचर नापते हो, उससे हम सिर्फ बॉडी का ही टेम्परेचर नापने का काम करते हैं, ठीक है। कभी कभार कुछ लोगों को और होता है वो दूध का टेम्परेचर भी नाप लेते हैं। तो यहाँ पे सिंपल सी चीज़ पूछी गई है यह है कि ये जो आपका क्लिनिकल थर्मामीटर होता है इसकी रेंज क्या होती है, 35 डिग्री सेल्सियस से कहाँ तक होता है, तो मैक्सिमम जितना इंसान का टेम्परेचर जाता है वहां तक हो सकता है। तो देखो 46 degree Celsius, 48 degree Celsius, 44 degree Celsius या 42 डिग्री सेल्सियस, आंसर करो इसका। यहाँ देखो जब हम इस क्लिनिकल थर्मामीटर की बात करते हैं तो यहाँ बहुत ध्यान से समझना, कहाँ से स्टार्ट हुआ ये, 35 डिग्री सेल्सियस से स्टार्ट हुआ, कहाँ तक जाएगा? ह्यूमन टेम्परेचर जो होता है ना वो 108 डिग्री फ़ारेनहाइट तक जा सकता है, या फिर आपका 42 डिग्री सेल्सियस तक सेल्सियस तक जा सकता है। तो आपका यहाँ पे जो आंसर आ जाएगा वो क्या आ जाएगा आपका 42 डिग्री सेल्सियस। ये चीज़ मैंने आपको हीट वाले चैप्टर में कराई थी, ठीक है, ये चीज़ मैंने आपको हीट वाले चैप्टर में कराई थी क्योंकि ये सवाल आपका रिपीट क्वेश्चन है, इससे पहले भी ये कई बार पूछा जा चुका है। अब देखो यहाँ पे सवाल है ये आपका, which of the following is an input device. देखो फिर से अभी अभी मैंने कुछ आपको इनपुट डिवाइसेस बताए थे, ठीक है, उन्हीं में से है कि अगर हमें किसी में मोशन एंटर करना होता है कंप्यूटर्स के लिए तो कौन सा इनपुट डिवाइस इस्तेमाल होता है। अब आप याद करो, आपने ना ऐसा कुछ देखा है, ये ये कुछ ट्रैक बॉल होती है, जब आप वीडियो गेम्स खेलने जाते हो ना तो वहां पे ये चीज इस्तेमाल होती है, ठीक है। बॉयज को बहुत अच्छे से पता होगा, जो गर्ल्स वीडियो गेम्स खेलती हैं उनको भी पता होगा कि जब भी हमें कोई मोशन एंटर करना होता है ना तो हम इस ट्रैक बॉल का इस्तेमाल करते हैं। तो ये क्या होती है, ये आपकी ट्रैक बॉल होती है जो क्या करती है, जिसकी मदद से जैसे हम इसको जो है ना मूव करते हैं, जैसे माउस की तरह ये वर्क करता है थोड़ा, तो इसको जब हम धीरे धीरे करके मूव करते हैं ना तो इससे हम वहाँ पे मोशन एंटर कर पाते हैं, ठीक है। हम वहाँ पे क्या एंटर कर पाते हैं, यहाँ पे हम मोशन एंटर कर पाते हैं। तो इसको हम क्या कहते हैं, ट्रैक बॉल कहते हैं। क्या कहते हैं हम इसको, ट्रैक बॉल कहते हैं। इससे पहले जो आपका एक और क्वेश्चन था वो भी इनपुट डिवाइस का ही था, उसको भी ले लेती हूँ, उसका आंसर भी दे ही देते हैं। कहाँ गया क्वेश्चन, ये रहा। निम्नलिखित में से कौन सा एक लीवर है? देखो यहाँ पे सबसे बड़ा जो हिंट था वो लीवर हिंट था, जो नियंत्रित करने के लिए कई दिशाओं में ले जाया जा सकता है। जैसे आपके गाड़ी का वो होता है ना, गियर होता है ना, बिल्कुल उस प्रकार से वो लीवर काम करता है और इसको हम कहते हैं जॉयस्टिक, ठीक है। ये भी आपका एक इनपुट डिवाइस है जो आपकी किसी भी इंफॉर्मेशन को, इसको जब वीडियो गेम्स मतलब कौन से घर वाले जो वीडियो गेम्स हुआ करते थे वो खेला करते थे ना, तब जॉयस्टिक का इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो ये जो आपकी जॉयस्टिक होती है ये एक इनपुट डिवाइस है और लीवर की तरह होती है, गाड़ी के लीवर के मतलब जो आपका गियर होता है उसके जैसी होती है और इस प्रकार से हम इसको मूव कर सकते हैं, ठीक है। तो कुछ कुछ ये आपके देखो इन्होंने एक चीज अगर आप ध्यान दो तो ये उन्होंने सिर्फ वही चीज पूछी है और ये पता है क्वेश्चन में क्यों पूछा गया था, रिसेंटली आपने देखा होगा बहुत सारे जो गेम्स थे, जो आपके कंप्यूटर गेम्स थे, एक तो वो बैन भी हुए थे, है ना। तो इसी वजह से उन्होंने कहीं ना कहीं कुछ आपकी कुछ चीज़ों को डाला था जो हम जनरल लाइफ में यूज़ कर रहे थे, ठीक है। ये डेप्थ में नहीं पूछेंगे, सिर्फ बेसिक्स ही पूछेंगे। हाँ मैंने लिखा था तो इनपुट डिवाइस ही होता है जॉयस्टिक बच्चा, इनपुट डिवाइस ही है, मैंने तो मना ही नहीं किया। आईपी का मतलब ही क्या होता है? आईपी का मतलब ही होता है इनपुट डिवाइस, आउटपुट नहीं होता वो। Joystick is an input device. हाँ ठीक है, इसका आंसर शायद डी होगा, देखते हैं। Okay, one byte is equal to कितने बिट्स? इजी क्वेश्चन अगेन, देखते हैं कौन सही आंसर करेगा। सोलह बिट आंसर कर रहे हैं। हम्म हम्म eight eight eight, very good. यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? एक बाइट में, एक बाइट में कितने बिट्स होते हैं? एक बाइट में आपके आठ बिट्स होते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे आंसर? आठ बिट्स होते हैं। चलो अच्छा, एक और चीज, जो आपका कंप्यूटर होता है ना, यहाँ पे ना कभी भी जैसे हम कहते हैं एक किलो में कितना होगा, एक किलो में हजार होगा, है ना, हम ऐसा बोलते हैं ना। लेकिन यहाँ पे जो आपका एक किलो होता है ना, उसके अंदर आपको क्या मिलेगा? वन ज़ीरो टू फोर मिलता है। क्या मिलता है आपको? वन ज़ीरो टू फोर मिलता है, क्योंकि यहाँ पे सारी चीज़ें किस में चलती हैं? दो की पावर्स में चलती है, क्योंकि यहाँ पे वन ज़ीरो वन ज़ीरो का कॉम्बिनेशन होता है। तो हम जब चीज़ें लेते हैं ना, हम टू की पावर में लेते हैं। और अगर आप दो की घात दस करो, टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, सिक्सटीन, टू ज़ा थर्टी टू, टू ज़ा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर टू ज़ा one two eight, one two eight to ज़ा two five six, five one two, five one two के बाद आपका दसवीं पावर क्या आ जाती है? वन ज़ीरो टू फोर आ जाती है, ठीक है। तो इस वजह से दो की घात दस में यहाँ पे सारी चीजें चलती हैं, ठीक। तो ये चीज ध्यान रखिएगा कि अगर आपसे पूछा जाए एक किलो बाइट क्या होता है, तो वो आपका वन ज़ीरो टू फोर बाइट्स होता है। ये चीज ध्यान रखना, आपको सिर्फ और सिर्फ वन ज़ीरो टू फोर में डील करना है, यानी कि टू टू द पावर टेन में डील करना है जब भी आप कंप्यूटर्स की बात करोगे। चलिए next question, which of the following carries blood from heart to the kidneys? निम्न में से क्या हृदय से किडनी तक रक्त लेकर जाता है? Coronary artery, vena cava, renal artery या रीनल वेन? इजी क्वेश्चन, जिसने आंसर गलत दिया उसकी होगी पिटाई। बायो के डिजीज कब कराऊंगी? Monday, Tuesday, Wednesday. केमिस्ट्री कब स्टार्ट होगी? जल्दी ही स्टार्ट हो जाएगी। एक क्वेश्चन हिंदी ने हिंदी में नहीं मिला तो दुर्गेश कुमार कह रहे हैं मैम हिंदी में क्वेश्चन दीजिए। लो जी हिंदी में क्वेश्चन करो, आंसर इसका सही। कभी कभार तो ऐसे कर देते हो ना, मतलब एक क्वेश्चन अगर ट्रांसलेट नहीं हुआ तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी आप लोगों को।
अच्छा पिछले वाले का बोल रहे हो, ठीक है, चलो बताओ फिर इस क्वेश्चन का answer. Renal vein, renal vein. Hmm, education किस चीज का, आप मेरे को बताओ तो सही, बोल क्या रहे हो? हम्म, ठीक है, हम बायो से नहीं है, कोई बात नहीं, अब हो जाओगे। Renal artery, okay very good. चलो तो यहाँ देखो सवाल क्या है आपका, which of the following carries blood from heart to kidneys. Heart से किडनी की तरफ रक्त कौन लेके जाता है? तो भैया देखो सबसे पहली बात तो महाधमनी आएगी, महाधमनी से आपकी कुछ क्या निकलती हैं, छोटी छोटी धमनियां निकलती हैं, और जो भी आपका हार्ट से ब्लड लेके आती है उसको हम आर्टरी कहते हैं, यानी कि धमनी कहते हैं, ठीक है। और किधर लेके जा रही है? किडनी के पास। किडनी को हम क्या बोलते हैं? रीनल बोलते हैं। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? रीनल आर्टरी, यानी कि रीनल धमनी, बिल्कुल सही आंसर हो जाता है, ठीक है। कोरोनरी आर्टरी क्या है? जो हार्ट को ही ब्लड सप्लाई करती है वो कोरोनरी आर्टरी है। वेना कावा क्या है? जो आपके पूरे शरीर से हार्ट में ब्लड लेके जाती है वो है वेना कावा, यानी कि महाशिरा। और रीनल वेन क्या है? रीनल वेन आपकी वो है जो किडनी से वीना, किडनी से वेना कावा के पास और वेना कावा से हार्ट के पास क्या लेके जाए, ब्लड लेके जाए, वो आपकी रीनल वेन होती है। तो बिल्कुल सही आंसर रहा आपका, मतलब बायो स्ट्रॉन्ग हो रही है आप लोगों की, चलो अच्छी बात है। नेक्स्ट चीज, अब आपके क्वेश्चंस जो है वो हिंदी में नहीं है तो भैया नहीं कराऊंगी, नहीं तो फिर जो है आप लोगों को लगेगा हिंदी ही नहीं है, अरे यार चलो कोई नहीं। तो अब मुझे ये बताओ अभी तक का कोई ऐसी चीज जो समझ में ना आई हो आज के टेस्ट में, कोई भी ऐसी चीज? सारे क्वेश्चंस हो ही गए हैं, ये रह गया, अच्छा ये भी हो गया। चलो फिर बताओ अब कोई ऐसी चीज जो समझ में ना आई हो, क्या चल रहा है? जॉयस्टिक जिसमें हमने ट्रैक बॉल बोली थी, input device enter motion into computers, track ball ही होगा आंसर, ट्रैक बॉल ही है। आप ट्रैक बॉल की सहायता से ना एकदम छोटे छोटे मोशंस भी वहां पे एंटर कर सकते हो, ठीक है। जॉयस्टिक का भी काम होता है, लेकिन उससे ज्यादा सटीक आपका क्या है, उससे ज्यादा सटीक आपकी ट्रैक बॉल काम करती है। हाँ करवा दूंगी भैया, करवा दूंगी। <laughs> हम्म, क्रोमोलॉजी बत, क्रोमो, क्रोनोलॉजी बता दूं, ओके। देखो जब हम क्रोनोलॉजी की बात करते हैं, क्रोनो का मतलब होता है टाइम, लॉजी का मतलब होता है स्टडी। तो जब हम टाइम की स्टडी करते हैं, जैसे 1915 के अंदर गांधी जी इंडिया आते हैं, ठीक है। 1916 में उन्होंने चंपारण सत्याग्रह किया। 1917 में वो क्या करते हैं, वो अहमदाबाद जाते हैं, ठीक है। और 1918 में, मतलब 17-18 में ही वो क्या करते हैं, वो खेड़ा सत्याग्रह करते हैं, ठीक है। तो ये क्या हुआ, ये आपने एक क्रोनोलॉजी डिस्कस करी है ना। ये क्या हुआ, आपने एक टाइम को डिस्कस किया। इसी प्रकार से आप जब हिस्ट्री में, बेसिकली जो क्रोनोलॉजी होती है it is related to history. अगर मैं बायोलॉजी की भी हिस्ट्री की बात करूं, सबसे पहले बायोलॉजी शब्द किसने दिया, एरिस्टोटल ने दिया। फिर उसके बाद वो बायोलॉजी के बारे में किसने बताया, एरिस्टोटल ने। फिर उससे रिलेटेड शब्द किसने बताया, ट्रिवेरनस ने बताया, ठीक है। तो इस तरह की जो और इस तरह की जो आपकी चीज़ें होती है कि जहां आप एक सीक्वेंस की स्टडी करते हो उसको हम क्रोनोलॉजी कहते हैं। कि आपने एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, एक आपने सीक्वेंस में, टाइम के सीक्वेंस में चीज़ों को अरेंज कर दिया, ठीक है। तो ये क्या होता है, आपका क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर होता है। <coughs> Renal word related to kidney, इतना पता है बस आपको, तो अच्छी बात है विकी, इतनी ही चीजें पता होंगी तो उसी से आप आंसर निकाल सकते हो। यूनिवर्सल रिसीवर सब समझ में आ गया। आठ बिट <laughs> इसमें क्या बताऊं दीपक सक्सेना, ठीक है। टिकटॉक वाला कौन सा क्रोनोलॉजी है मुझे नहीं पता, ठीक है। दीपक सक्सेना क्वेश्चन को थोड़ा सा क्लियर लिखो, मैं नहीं समझ पा रही आप आठ बिट में क्या पूछ रहे हो, जल्दी बताएं। देखो अगर जहां तक मैं बात करूं, शायद आपका यही होगा कि एक बिट में कितने बाइट्स होते हैं, तो आठ बाइट्स होते हैं, ठीक है। अच्छा, एक बिट का मतलब क्या होता है, या तो वन या जीरो, ठीक है। बाइनरीज में काम करता है आपका ये जो कंप्यूटर्स होते हैं, तो एक बिट मतलब या तो वन होगा या जीरो होगा। और जो आपकी आठ बाइट्स होती है उसमें क्या हो, वो मतलब एक बिट जो होगा उसमें क्या होते हैं आपके आठ बाइट्स होते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं आपके आठ बाइट्स होते हैं। बाकी तो आप <coughs> अच्छा आपने आंसर करा था लेकिन देखा नहीं मैंने, कोई बात नहीं। Okay Nidhi Maurya, thank you Deepika Sharma. चलिए, तो अगर क्लास अच्छी लगी हो, क्लास अच्छी लगी हो तो आप लोग क्या करेंगे, शेयर करेंगे।
बात समझ में आई? हाँ। हम्म हम्म। एक सेकेंड, अरे मैम कमेंट्स में है ना। तो यहाँ पे देखो बच्चे, अब हम आगे चलते हैं। आज की क्लास को हम लोग यही विराम देंगे। मेरे क्लास का डेली टाइम जो होता है वो आठ ही बजे होता है, रोज़ आपकी आठ बजे क्लास होती है, ठीक है। मिलेंगे अब कब? कल संडे है, कल मेरी छुट्टी है, मतलब छुट्टी नहीं है, लेकिन हाँ आप लोगों की एक चीज़ बता दूं, सीडीएस पे कल मैं कुछ ना बहुत अच्छे क्वेश्चंस, थोड़े लेवल के क्वेश्चंस अच्छे से कराने वाली हूँ बायोलॉजी के, तो अगर आप आना चाहें आप वहाँ पे आ सकते हैं। दोपहर को एक बजे मैं आऊँगी सीडीएस के क्वेश्चंस कराने एग्जामपुर डिफेंस वॉरियर्स चैनल पर, ठीक है। तो दोपहर एक बजे मिलते हैं, अगर आपको आना हो आ जाना डिफेंस वॉरियर्स पर, जहाँ पे हम बायोलॉजी के क्वेश्चंस करेंगे। This is Purnima Gaur signing off, take care, जय हिंद, जय भारत।
ऐसा मिशन है जिसमें आप कर्म करके अपने लक्ष्य को आसानी से हासिल कर सकते हैं। तो आइए तैयार हो जाइए और हिस्सा बन जाइए अब तक के सबसे बड़े कर्म युद्ध का और कर दीजिए नाम रोशन अपने घर परिवार, माता पिता का।
SSC CHSL कर्म योद्धा बैच शुरू हो चुका है, जिसके अंदर आपको मिलेंगी हमारे एक्सपर्ट फैकल्टीज के द्वारा 6 से 7 घंटे की live classes, topic wise PDF, test series और प्रैक्टिस सेशन।
अधिक जानकारी के लिए दिए हुए नंबर पर संपर्क करें और आज ही Download करें Exampur ऑफिशियल ऐप। तो बन कर्मयोद्धा।